हाय ट्वेल्थीज, मैं हूं tabita और हम लोग retirement चैप्टर कर रहे थे और उसमें हमने पार्टनर के लोन को जब हम देते हैं, यानी कि पार्टनर के लोन पर जब हम इंटरेस्ट देते हैं उसकी कैलकुलेशन किस तरीके से की जाती है वो अभी तक हम सीख चुके थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो इस लिंक पर जाके ज़रूर देखिए। आज हम करेंगे capital adjustment के केसेस, यानी कि capital adjustment के हमें बुक में 5 केसेस गिवन है। अब हम उन्हें समझेंगे वन बाय वन, लेकिन मैं हर एक क्वेश्चन के थ्रू नहीं बल्कि एक क्वेश्चन के थ्रू उन सारे केसेस को समझाऊंगी। तो स्टार्ट करते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल से इन सारे केसेस को समझेंगे। बेसिकली हम डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट केस आते हैं। अब आप अगर एक बार केस समझ जाएंगे तो कोई भी क्वेश्चन आए आप इजीली उसको आइडेंटिफाई कर पाएंगे और उसके बेस को, उसके concept को समझ पाएंगे। तो हम इधर उसके concept को समझेंगे। सबसे पहला जो केस लिया है वो है when total capital of new firm is given, यानी कि आपको क्वेश्चन में नई फर्म की कैपिटल गिवन होगी और उसका प्रोपोर्शन या रेशो भी गिवन होगा। ठीक है, अब उसको किस तरीके से करना है देखिए। आप हम एडजस्टेड कैपिटल निकालते हैं। एडजस्टेड कैपिटल क्या होती है? जब हम कैपिटल अकाउंट बनाते हैं, कैपिटल अकाउंट में हम सारी एंट्रीज पोस्ट करने के बाद, यानी कि जो भी डेबिट होना था, जो भी क्रेडिट होना था, करने के बाद हम बैलेंस सीडी निकालते हैं। इस बैलेंस सीडी को हम एडजस्टेड कैपिटल कहते हैं। इस बैलेंस सीडी को हम क्या कहते हैं? एडजस्टेड कैपिटल। तो हम हर क्वेश्चन में एडजस्टेड कैपिटल निकालते ही निकालते हैं। ठीक है, अब बात आती है capital adjustment की। नॉर्मल क्वेश्चन होता तो हम यहीं पे बैलेंस सीडी कर देते, लेकिन ये नॉर्मल क्वेश्चन नहीं है, इसमें capital adjustment करनी है। कैसे? फर्स्ट इन्होंने बोला total capital of the new firm is given 65,000। अब उन्होंने बोला नई फर्म की कैपिटल 65,000 है। हमने कहा ठीक है। इस केस में बी जो है वो रिटायरिंग पार्टनर है। कौन है रिटायरिंग पार्टनर? बी। ए और सी की देखिए कैपिटल कितनी बन रही है। इसको अगर हम 25,000 प्लस 35,000 करें तो ये होता है अराउंड 60,000। ठीक है, अब नई फर्म की कैपिटल है 65,000, तो ऑफ कोर्स पैसा लेके आना ही पड़ेगा, यानी कि फर्म में पैसा आएगा ही आएगा। ठीक है, क्योंकि कैपिटल जो नए फर्म की है वो ज़्यादा है। कैसे एडजस्ट करते हैं देखो, ए और बी की एडजस्टेड कैपिटल हमें गिवन है 25,000 एंड 35,000। ठीक है, ए एंड सी की, बी तो रिटायर हो रहा है तो सी की कैपिटल ए एंड सी की हमने लिख ली 65,000 वन इज टू वन में, यानी कि 65,000 को अगर वन इज टू वन रेशो में डिवाइड करें कितना आएगा?
32,500। तो दोनों का आ गया 32,500। अब इनका बैलेंसिंग करेंगे। बैलेंसिंग करने के लिए हम क्या करेंगे, देखिए एडजस्टेड कैपिटल ये थी और न्यू कैपिटल जो रहेगी वन इज टू वन में वो ये रहेगी। अगर हम इसका बैलेंसिंग करें तो हम देखेंगे कि ए की कैपिटल 25,000 बन रही थी, जबकि होनी कितनी चाहिए 32,500। इट मीन्स ए को पैसा लेकर आना पड़ेगा, ए को पैसा लेकर आना पड़ेगा। तो ए 7,500 लेके आएगा। सी की, सी के 35,000 कैपिटल थी, लेकिन न्यू फर्म में वो कह रहे हैं कि इसकी 32,500 होनी चाहिए, तो सी 2,500 लेके चला जाएगा। इनकी पोस्टिंग किस तरीके से होगी, देखिए इनकी पोस्टिंग बाय कैश आता है या कैश जाता है। इस केस में हमारे पास कैश आएगा, कैश अकाउंट डेबिट हो रहा होगा तो ए का अकाउंट को क्या करना होगा, क्रेडिट करना पड़ेगा। वैसे भी जनरली हमें पता है कि अगर कोई भी पार्टनर कैपिटल लेके आता है तो हम उसके अकाउंट को क्रेडिट करते हैं, अगर वो कुछ भी विड्रॉ करके लेके जाता है तो उसके अकाउंट को डेबिट करते हैं। इस केस में हम क्रेडिट करेंगे 7500 से कैश नाम से, और टू कैश से सी के अकाउंट को डेबिट करेंगे 2500, यानी कि सी जो है वो पैसा लेकर जा रहा है। तो ये एंट्री हम जनरली पोस्ट करने के बाद फिर हम इनका बैलेंसिंग कर देते हैं, जो कि हम नॉर्मली जिस तरीके से अकाउंट में करते हैं, टोटलिंग करके बैलेंस सीडी में कितना आ जाएगा, बैलेंस सीडी में 32,500 और सी का भी 32,500 आ जाएगा, और उसके बाद बैलेंसिंग कर देंगे। तो ये फर्स्ट केस था जिसमें हमें टोटल कैपिटल गिवन होगी। सेकेंड केस है when total capital is to be in new PSR one is to one, यानी कि जो टोटल कैपिटल है वो वन, अ, न्यू पीएसआर में होनी चाहिए। न्यू पीएसआर इस केस में मैंने वन इज टू वन लिया है। आपको क्वेश्चन में थ्री इज टू टू भी दे सकते हैं, मतलब क्वेश्चन पर डिपेंड करता है, लेकिन हमारी जो टोटल कैपिटल वो होगी किस में होगी, वन इज, अ, न्यू पीएसआर में होगी। और इसकी लैंग्वेज कैसे लिखी होगी, देखिए मैं लैंग्वेज आपको पढ़ के बताती हूँ। Capital of the reconstituted firm will be readjusted by bringing or paying cash so that future capital will be in new PSR. यानी कि आपके जितनी कैपिटल आ रही है, कितनी कैपिटल आ रही है वो आपके एडजस्टेड कैपिटल से पता चलेगी। लाइक इनकी कितनी आ रही थी, 25 प्लस 35,000, 60,000। उन्होंने कहा कैपिटल इतनी ही रहेगी लेकिन न्यू पीएसआर में। तो न्यू पीएसआर इस केस में मैंने वन इज टू वन माना है, तो 60,000 को हम वन इज टू वन में अगर करें तो 30,000 एंड 30,000 आता है। इस केस में भी 5,000 और 5,000 आ रहा है। अब कौन लेके आएगा, कौन लेके जाएगा, ये न्यू पीएसआर में है, हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं भाई ए के पास कैपिटल 25 पड़ी थी लेकिन होनी कितनी चाहिए? 30, तो ये लेकर आएगा किससे, किस नाम से? टू कैश नाम से 5000 हम उसके कैपिटल अकाउंट में पोस्ट करेंगे। और इस केस में इसकी कैपिटल ज़्यादा बन रही थी लेकिन होनी कम चाहिए, तो ये लेकर जाएगा, तो इसके अकाउंट को डेबिट कर देंगे। कितने से? 5000 से। बैलेंस सीडी क्या रहेगा? बैलेंस सीडी रहेगा 30,000 एंड 30,000। तो ये था सेकंड केस जो कि बहुत सिंपल था। आपको टोटल कैपिटल जो भी फर्म की है वो री एडजस्ट करनी है, कोई न्यू कैपिटल आपको गिवन नहीं है, जो कैपिटल है उसी को री एडजस्ट करना है उनके न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, ठीक है। अब हम करते हैं थर्ड केस जिसमें इन्होंने बोला है when total capital is equal to total capital before retirement. इसमें बच्चे ये बोला गया है कि जो retirement से पहले टोटल कैपिटल बन रही थी उतनी ही अब होनी चाहिए। इस केस में टोटल कैपिटल भाई पहले कितनी बन रही थी, पहले तो मैं एक बार रब कर देती हूँ इसको, ठीक है। देखो टोटल कैपिटल पहले कितनी बन रही थी, टोटल कैपिटल पहले आपको कौन सी वाली लेनी है, बैलेंस शीट वाली, एडजस्टेड नहीं लेनी। तो बैलेंस शीट में अगर हम सपोज करके चले बैलेंस शीट में बन रही होगी 1 लाख रुपीज़, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एडजस्टेड नहीं कंसीडर करना, बैलेंस शीट वाला कंसीडर करना। तो बैलेंस शीट में टोटल कैपिटल कितनी बन रही थी, 1 लाख बन रही थी। वो कहते हैं कि आफ्टर retirement भी उतनी होनी चाहिए जितनी बिफोर retirement थी। हमने कहा ठीक है, अब 1 लाख थी, अब ये भी आपको उनके न्यू पीएसआर में ही डिवाइड करना पड़ेगा, ए की और सी की। देखो एडजस्टेड कैपिटल 25,000 एंड 35,000 आ रही थी। अब इस केस में हमें पता है 1 लाख कैपिटल उन्होंने बोल दी, ऑफ कोर्स क्योंकि जो नई कैपिटल है वो हमारी क्या है अब ज़्यादा है, जबकि हमारी एडजस्टेड कम आ रही है, तो दोनों को ही पैसा लाना पड़ेगा क्योंकि 1 लाख बनने चाहिए, लेकिन बन हमारे पास कितने रहे, सिर्फ 60,000। दोनों ही पैसा लाएंगे, लेकिन किस उसमें लाएंगे, उनके क्वेश्चन में जो भी न्यू पीएसआर गिवन होगा उसमें। इसमें मैं one is to one new PSR मानती हूँ, तो वन इज टू वन में अगर मैं करूँ तो 50,000 एंड 50,000, 25,000 एंड 15,000, यानी कि ए जो लेके आएगा वो कितना लेके आएगा, 25,000 लेके आएगा। सी जो लेके आएगा वो कितना लेके आएगा, 15,000 लेके आएगा। ए को भी पैसा लाना है और सी को भी पैसा लाना है। आप चाहें तो इसको इस तरीके से भी देख सकते हैं कि देखो इनकी कितनी बन रही है, 60,000 बन रही है, 25 प्लस 35, लेकिन एक्चुअल में कितना होना चाहिए, 1 लाख। तो डिफरेंस कितने का हुआ, 40। तो आपका ये भी कितना आ रहा है, 40 आ रहा है। इट मीन्स आपने कैलकुलेशन सही करी है। अब पोस्टिंग ऑफ कोर्स जैसे हमने पहले दो केसेस में पढ़ी है सेम वही रहेगी कि ए भी लेके आएगा और सी भी, तो दोनों के कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हो जाएंगे किस नाम से, कैश के नाम से, और उनके बैलेंस सीडी में हम कितना लिखेंगे, 50,000 एंड 50,000। तो ये था थर्ड केस। अब हम करते हैं फोर्थ केस जो कि है कि रिमेनिंग पार्टनर्स को कितना दिया जाएगा, तो वो हम अब करेंगे। अब हम करेंगे फोर्थ केस जो कि है when the retiring partner amount paid by the remaining partner, यानी कि जो भी रिटायरिंग पार्टनर का अमाउंट है वो कौन पे कर रहा है, रिमेनिंग पार्टनर पे कर रहे हैं। इस केस में हम कैपिटल को किस तरीके से एडजस्ट करते हैं वो सीखेंगे। अब देखिए क्वेश्चन में पहले आपको बताती हूँ बुक में किस तरीके से लिखा होगा। बुक में लिखा है the total amount is to be paid to retiring partner. This amount paid by the remaining partner in such a way that their capital become a proportionate to new PSR। यानी कि इसके पैसे को रिमेनिंग पार्टनर पे करेंगे और इस तरीके से कि उनके न्यू PSR में हम पे करें उन्हें। तो अब इस केस में देखो एडजस्टेड कैपिटल कितनी आ रही है, 25,000 एंड 35,000। ए एन सी की रिटायरिंग पार्टनर हमारा था बी, लेकिन हमारी एक्चुअल में अगर मैं देखूँ हमारी टोटल कैपिटल कितनी बन रही है इधर 90, यानी कि बी को देने पर हमारी जो कैपिटल बी का अमाउंट हम पे करेंगे वो कितना बन रहा है 30,000। ठीक है, तो बी को हमने कितने पैसे देने हैं, 30,000 देने हैं। तो हम इसके लिए सबसे पहले अपनी टोटल कैपिटल फाइंड आउट करते हैं कि टोटल हमारे पास पैसा कितना होना चाहिए। हमारे पास पैसा होना चाहिए 90,000, बट अभी हमारे पास है 25 एंड 35,000। अब हम इस केस में क्या करेंगे, जब भी इस तरीके का केस आएगा कि रिटायरिंग पार्टनर को ओल्ड पार्टनर यानी कि रिमेनिंग पार्टनर ही कैपिटल दे रहे हैं, रिमेनिंग पार्टनर ही पैसा दे रहे हैं, इस केस में हम इनकी टोटलिंग करेंगे कि किन की तीनों के शेयर की जितने पार्टनर्स हैं। अब इसका अमाउंट को हम किस तरीके से देंगे, न्यू पीएसआर फाइंड आउट करेंगे और इस बेसिस पे हम न्यू कैपिटल निकालेंगे। न्यू पीएसआर के बेसिस पे हम न्यू कैपिटल, अगर यहाँ पे मैं फॉर एग्जांपल 1:1 ही मानती हूँ कि अगर हमारा न्यू पीएसआर है तो 90,000 को 45,000 45,000 का रेशो आ जाएगा हमारा। ये हमने क्या किया, हमने करा कि 90,000 को उनके न्यू पीएसआर में डिवाइड करना है, यानी कि इंक्लूडिंग बी शेयर। इससे पहले वाले जो हमने शेयर करे, क्वेश्चन करे हैं उसमें हम सिर्फ इन दोनों के शेयर्स को एडजस्ट करते थे, लेकिन अब हमें बी के भी शेयर को एडजस्ट करना है। इसका मतलब ये है क्योंकि हम बी को भी पैसा दे रहे हैं तो 90,000 को जब हम एडजस्ट करेंगे तो अब हम डिफरेंस जब निकालेंगे तो देखिए 25 में से 45,000 अगर हम माइनस करें तो ऑफकोर्स ये माइनस का आएगा 20,000, ठीक है, और यहाँ पे आ रहा है 10,000। इट मीन्स ये भी पैसा लेके आएगा और 10,000 वाला भी लेके आएगा, क्योंकि इनकी कैपिटल 25 आ रही है लेकिन होनी कितनी चाहिए 45, इसकी आ रही है 35 लेकिन होनी कितनी चाहिए 45। तो बी भी लेके आएगा और ओ सॉरी ए भी लेके आएगा और सी भी लेके आएगा, दोनों लेके आएंगे। क्या करेंगे हम, दोनों जब पैसा लेके आएंगे तो इनके अकाउंट को क्या कर देंगे हम, क्रेडिट कर देंगे बाय कैश से, और अमाउंट कितना आएगा 20 एंड 10,000। तो आप इस तरीके से इस क्वेश्चन को करोगे। अब नेक्स्ट केस है फोर्थ केस का ही सिमिलर है, सब कुछ सेम है। When retiring partner amount paid by the remaining partner and leave the desired cash balance. इस केस में आपको बैलेंस शीट में बैंक का या कैश का अमाउंट गिवन होगा, आपने कुछ पैसा उसमें छोड़ना होगा, बाकी का बाकी यूज़ करना है। अब इस केस में मैं एग्जांपल लेती हूँ कि भाई हमारे पास फोर थाउजेंड रखा था, उन्होंने बोला रिटेन करके चलना है सिर्फ टू थाउजेंड, यानी कि बाकी जो रिमेनिंग है, रिमेनिंग कितना रहा टू थाउजेंड हम यूज़ कर सकते हैं इसको पे करने के लिए। अब इस केस में किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे, देखिए हमारे अभी तक नाइन्टी थाउजेंड हमने निकाला था कि भाई टोटल जो आ रहा है हमारा वो आ रहा है नाइन्टी थाउजेंड जो कैपिटल होनी चाहिए, जितना पैसा हमें चाहिए। ए और सी का तो हमारे पास है, लेकिन बी का भी हमें लेके आना है। अब हम इसमें से लेस कर देंगे जो हम कैश यूज़ कर सकते हैं। कितना यूज़ कर सकते हैं, फोर में से अगर टू रिटेन करके चलते हैं तो हम टू थाउजेंड यूज़ कर सकते हैं। अगर यहाँ पे मैं सपोज करो, अगर मैं यहाँ पे लेती कि हमें सिर्फ रिटेन वन करके चलना है, तो मैं यहाँ कितना लिखती, कितना यूज़ कर सकते हैं हम, थ्री थाउजेंड। ठीक है, तो आपको जितना आप रिटेन करके चलना चाहते हो वो रख के रिमेनिंग आप ले लोगे। अब हमारा बैलेंस आ रहा है एटी एट, यानी कि पार्टनर्स की कैपिटल कितने में होनी चाहिए, एटी एट थाउजेंड उनके न्यू पी एस आर। तो जो पहले हमने किया सेम वही करेंगे, ए और बी की एडजस्टेड कैपिटल लिखेंगे, एटी एट थाउजेंड को उनके न्यू पी एस आर में डिवाइड कर देंगे जो कि है forty four thousand and forty four thousand. इस हिसाब से नाइनटीन थाउजेंड ए लेके आएगा और सी कितना लेके आएगा, नाइन थाउजेंड। तो दोनों पैसा लेके आए, कितना लेके आए टोटल, अगर हम इन दोनों को टोटल करें तो ये बनेगा ट्वेंटी एट थाउजेंड। थर्टी थाउजेंड तो था ही, दो हज़ार हमने कैश में से निकाल लिया, यानी कि ट्वेंटी एट थाउजेंड ए और सी लेके आ रहे हैं, बट कैपिटल रेशो में। इसलिए हमने क्या किया, कैपिटल रेशो की वजह से हमने सबका टोटल करके उनको उनके न्यू पी एस आर में डिवाइड किया। तो ये थे टोटल फाइव केसेस जो आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आते हैं, बट एक्चुअल में आपको उसकी लैंग्वेज समझ के सिंपल सा एक फंडा यूज़ करना है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको इस वीडियो के थ्रू उस फंडे को, उस कंसेप्ट को समझ, आप समझ सके होंगे। और अगर आपको ज़रा सा भी कोई डाउट है तो आप मेरे से समझ सकते हैं, आप मेरे से कमेंट के थ्रू शेयर कर सकते हैं, अपना Instagram के थ्रू आप मेरे से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ये थे फाइव केसेस, आई होप आप, आपको समझ आए होंगे। Thank you.